सबसे पहले आप लोगों को वर्क के बारे में समझना होगा। यहाँ पे आप लोगों को केवाईसी डिटेल्स आप लोगों को अपडेट करना होगा, यानी कि यहाँ पे आप लोगों को केवाईसी का एंटर करना होगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं State Bank of India branch लिखना होगा, अकाउंट नंबर, पैन नंबर, ये सब कुछ आप लोग यहाँ पे फिलअप करेंगे। यहाँ पे आपका जो इमेज फोटो रहेगा वो भी आपको यहाँ पे डालना होगा। इसके बाद KYC सबमिटेड सेल्फ सर्टिफाइड करना होगा, passport, driving licence, voter identity card, NREGA card, letter और नोटिफिकेशन, पॉपुलेशन रजिस्टर जो भी है आप यहाँ पे एंट्री करेंगे। केवाईसी डॉक्यूमेंट्स नंबर यहाँ पे आप नंबर को डालेंगे। अब कस्टमर्स डिक्लेरेशन में आप लोगों को यहाँ पे उनका डिक्लेरेशन को भी सिग्नेचर करना होगा या थंब इंप्रेशन कस्टमर का यहाँ पे लगाना होगा। उनका name, current address, mobile number, email ID, date, place, ये सब कुछ आप लोग यहाँ पे फिलअप करेंगे। ये होगा केवाईसी डिटेल्स अपडेशन, आप लोगों का काम यही रहेगा। यहाँ पे आप लोगों को फील्ड वर्क में मिलेगा, Work from home job भी मिलेगा। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं केवाईसी डिटेल्स अपडेशन यहाँ पे भी रहेगा, State Bank of India branch लिखेंगे, सब कुछ आप लोगों को यहाँ पे सही तरीके से फिलअप करना होगा, ये बात समझ लीजिएगा आप लोग। थंब इंप्रेशन ऑफ कस्टमर, ये सब कुछ आप लोगों को यहाँ पे फिलअप करने का काम आप लोगों का रहेगा। ये एक जेन्युइन वर्क है, ध्यानपूर्वक आप लोगों को यहाँ पे वर्क करना होगा। इसी तरीके से अब आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं पूरी इंफॉर्मेशन आप लोग यहाँ पे फिलअप करेंगे। यहाँ पे भी सेम आप लोगों को फिलअप करना होगा। द ऑफिस यूज ओनली आप लोगों को दिखाई देगा। यहाँ पे जो भी है ये आपको फिलअप नहीं करना है। तो यहाँ पे आप लोग देखिएगा डेट, प्लेस, सिग्नेचर, ये सब कुछ आप लोग फिलअप करेंगे। यहाँ पे भी PAN number, State Bank of India branch, ये सब कुछ आप लोगों को यहाँ पे फिलअप करना होगा। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे भी आपको लोग देखिए नो योर क्लाइंट यानी कि केवाईसी आपको यहाँ पे करना होगा फॉर इंडिविजुअल्स ओनली, इस तरह का फॉर्म भी आप लोगों को मिलेगा। यहाँ पे भी आप लोगों को पूरी इंफॉर्मेशन फिलअप करने का काम आप लोगों का रहेगा। ध्यानपूर्वक फिलअप कीजिएगा, कहीं मिस्टेक ना हो जाए। अच्छा खासा आप लोगों को यहाँ पे सैलरी मिलेगा, इनकम अच्छा खासा आप लोगों का यहाँ पे होने वाला है, तो ध्यानपूर्वक इस वर्क को आप लोगों को करना होगा। Signature of the applicant, applicant का सिग्नेचर आप लोगों को यहाँ पे करवाना होगा। तो इस तरह का फॉर्म मिलेगा, इसी फॉर्म को आपको फिलअप करने का काम आप लोगों का रहेगा। State Bank of India KYC entry work आप लोगों को यहाँ पे मिलने वाला है। Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं Yawan Dhakal। आज मैं आप लोगों को एक ऐसा Data Entry work के बारे में बताऊंगा। State bank of India की तरफ से निकला हुआ यह वैकेंसीज है। यहाँ पे सिंपल आप लोगों को केवाईसी करना होगा, नो योर कस्टमर आप लोगों को आ, करना होगा। यहाँ पे एंट्री करने का काम आप लोगों का रहेगा। एक अच्छा और जेन्युइन वर्क है ये। Work from home भी आप कर सकते हैं और वर्क फ्रॉम ऑफिस भी आप लोगों को वर्क करना होगा। यहाँ पे आप लोगों को फील्ड में जाकर कुछ कलेक्शन करना होगा, कस्टमर का जो भी डिटेल्स है उसको कलेक्शन आपको करना होगा। वही कलेक्शन करने के बाद केवाईसी आपको यहाँ पे करना होगा। तो यहाँ पे जो भी जॉब आपको मिलने वाला है वो क्रेडिट कार्ड से संबंधित आप लोगों को यहाँ पे वर्क मिलेगा। तो आइए एक एक स्टेप में आप लोगों को बताऊंगा, ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा, बिना स्किप किए हुए इस वीडियो को देखिएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं SBI bank job recruitment 2024 आप लोगों को यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब आप लोगों को स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है। आ, क्या वर्क रहेगा ये पूरी इंफॉर्मेशन आप लोगों को मैं दूंगा। Post name field executive FE and field supervisor FS का वर्क आप लोगों को यहाँ पे रहेगा।
तो जो ये निकला हुआ नोटिफिकेशन है जून फोर्थ को निकला हुआ है, तो ये जब तक रहेगा आप लोग यहाँ पे फिलअप कर सकते हैं, रजिस्टर कर सकते हैं और अप्लाई कर सकते हैं। Company name SBI bank, post name आप लोगों को दे दिया गया है, job type full time job, in experience freshers और एंट्री लेवल रहेगा, जीरो टू टू इयर्स का एक्सपीरियंस होनी चाहिए। फंक्शन बिजनेस एरिया रहेगा क्रेडिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड के ऊपर आप लोगों को वर्क करना होगा। मल्टीपल लोकेशन, किसी भी लोकेशन में आप इस वर्क को कर सकते हैं। Category banking, official website SBI bank में जाकर देखना होगा। Salary 25,000 CTC plus incentive भी आप लोगों को यहाँ पे मिलेगा। रिस्पॉन्सिबिलिटीज आप लोग ध्यान से समझिएगा। Conduct CKYC, central know your customer exercise in designated rural and semi urban branches. जो भी रूरल ब्रांचेस और सेमी अर्बन ब्रांचेस रहेंगे वहां पे जाना है आप लोगों को, वहां पर जाकर आप लोगों को KYC आप लोगों को कराना होगा। Visit customers at their location, यानी कि आपको यहाँ पे देखिएगा फील्ड वर्क भी आप लोगों को करना होगा, नहीं तो Work from Home भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। घर में रहकर फिलअप करेंगे KYC, लेकिन आपको फील्ड में जाना है और कलेक्ट करना है उनका लोकेशन, उनका जो भी इंफॉर्मेशन है, उनका जो भी डॉक्यूमेंट्स है, आप फील्ड में जाकर उसको कलेक्ट करेंगे और लाकर Work from Home job आप लोगों को घर में इसका एंट्री आप लोगों को करना होगा। ये बात समझ लीजिएगा। Visit customer at their location to collect required documents and information for CKYC compliance, यानी कि कस्टमर के लोकेशन में जाकर विजिट करेंगे, वहां से कलेक्ट करेंगे कुछ इंफॉर्मेशन, कुछ डॉक्यूमेंट आप लोगों को कलेक्ट करना होगा और आप लोगों को घर में रहकर KYC को फिलअप करना होगा। तो ये वर्क आप लोगों का यहाँ पे रहेगा। Ensure accuracy and completeness of the collected data and documentation. जो भी आप कलेक्ट करेंगे आप लोग कंफर्म होना चाहिए कि ये एक्यूरेट है या ये कंप्लीट है। अगर इनकम्प्लीट रहता है, कुछ इनएक्यूरेसी हो जाता है तो ये रिजेक्ट हो जाएगा। इसीलिए ध्यानपूर्वक आप लोगों को जो भी डॉक्यूमेंट है कलेक्ट करना होगा पहले। Coordinate with branch staff and customers, आप लोगों को ब्रांच में जो स्टाफ रहेंगे उनको भी कोऑर्डिनेट करना होगा और जो कस्टमर रहेंगे उनको भी आप लोगों को कोऑर्डिनेट करना होगा। तो KYC प्रोसेस एफिशिएंटली अगर आगे बढ़ाना है तो इन सबको आप लोगों को कोऑर्डिनेट करके ही आप लोगों को यहाँ पे काम करना होगा। Maintain detailed records and documentation of CKYC activities. जब आप central know your customer activities करेंगे, यानी कि इसको फिलअप करेंगे, उस टाइम पे डिटेल रिकॉर्ड को आप लोगों को मेंटेन करना होगा और डॉक्यूमेंटेशन भी डिटेल्स में आप लोगों को मेंटेन करना होगा। तो ये वर्क करते वक्त ये बात याद रखिएगा, जो भी रूल्स एंड रेजुलेशन रहेगा State bank of India का, उसको आप लोगों को पालन करके ही इस वर्क को करना होगा। सैलरी 15,600 रुपीज आप लोगों को मिलेगा, सीटीसी ईयरली मिलेगा। उसके साथ आप लोगों को एक्स्ट्रा 2000 फील्ड, यानी कि आप जो फील्ड में जाकर जो भी डाटा को कलेक्ट करेंगे इसके लिए आप लोगों को एक्स्ट्रा पेमेंट दिया जाएगा 2000 रुपीज। और ये हुआ फील्ड सुपरवाइजर, यहां पे भी आप लोगों को सेम वर्क रहेगा, सी के वाई सी एक्टिविटीज आप लोगों को यहाँ पे करना होगा।
Provide guidance, training and support team members, team members को गाइडेंस करेंगे, ट्रेनिंग देंगे, सपोर्ट आप लोगों को देना होगा। तो यही वर्क आप लोगों को रहेगा। Maintain and track the progress of CKYC, आप लोगों को ट्रैकिंग करना होगा, मॉनिटर करना होगा कि जो भी KYC है वो सही तरीके से हो रहा है या नहीं, इस चीज को आपको देखना होगा। रेगुलर क्वालिटी चेक्स आपको करना होगा, ऑडिटिंग का काम करना होगा, जो भी KYC का स्टैंडर्ड और प्रोसीड्योर को आप लोगों को चेक करने का काम आप लोगों का रहेगा। तो ब्रांच मैनेजर के साथ आपको मिलकर काम करना होगा। सैलरी 18,906 रुपीज आप लोगों को पर ईयर मिलेगा। रिक्वायरमेंट अब ध्यान से समझिएगा, बैचलर डिग्री और इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। Previous experience in banking operation, पहले से अगर अनुभव है तो अच्छा रहेगा। कस्टमर सर्विस का अनुभव है और अच्छा रहेगा। Familiarity with KYC, know your customer and CKYC process में थोड़ा आपके नॉलेज अगर है तो और भी बढ़िया रहेगा। इंटरपर्सनल एंड कम्युनिकेशन स्किल्स आपके पास होनी चाहिए। Ability to work independently, independently काम करने की क्षमता होनी चाहिए और टीम के साथ आपको काम करना होगा। तो प्रोफिशिएंसी इन लोकल लैंग्वेज, जिस जगह पे आप काम कर रहे हैं तो इसीलिए आप लोगों को लोकल लैंग्वेज आनी चाहिए। तो ट्रैवल करने के आपके पास इच्छुक हैं तो और भी बढ़िया रहेगा। आपको समझ में आ चुका है। तो अब आप लोगों को यहाँ पे अप्लाई नाउ का ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पे आप सिंपल क्लिक करेंगे। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे SBI बैंक जॉब 2024 आप लोगों को दिखाई दे रहा है। Hiring for field executive and field supervisor के लिए वैकेंसी है। फुल नेम देना है, मोबाइल नंबर देना है, ईमेल आईडी डालेंगे, एज डालेंगे, क्वालिफिकेशन आप सेलेक्ट करेंगे। जैसे क्वालिफिकेशन में tenth, twelfth, graduation, graduation completed, ये सब कुछ आप डालेंगे। एड्रेस डालेंगे, सिटी, स्टेट डालेंगे और बाइक अगर आपके पास बाइक है या नहीं ऐसे सेलेक्ट करेंगे, येस और नो। ड्राइविंग लाइसेंस आपके पास है या नहीं है तो येस, नहीं तो नो। अपडेटेड रिज्यूम, अभी का अभी जो नया रिज्यूम है उसको आप यहाँ पे अपडेट करने के बाद सबमिट के बटन पर क्लिक कर दीजिएगा। ये आप लोगों को अप्रूव होने के लिए ये रिव्यू में चला जाएगा, तब आपके पास एक मेल चला आएगा, उसी मेल में आप लोगों को पूरी जानकारी दे दिया जाएगा। तो अच्छा वर्क है, एक बार आप लोग यहाँ पे ट्राई कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप यहाँ पे अप्लाई करेंगे, आप लोगों को सही इन्फॉर्मेशन देकर यहाँ पे अप्लाई करना है। State bank of India की तरफ से आप लोगों को ये वर्क मिलने वाला है। एक जेन्युइन सा वर्क आप लोगों के सामने लेके आया हूँ, अभी के अभी जाइए और अप्लाई कर दीजिएगा। अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो लाइक कर दीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही। Thank you.